हे दोस्तों, welcome to study IAS. और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं Long Period Average के बारे में, क्या है ये, ओके। और हम लोग ये भी देखेंगे कि जो यहाँ पे IMD की तरफ से monsoon को लेके कुछ prediction करी गई है उसमें इसका क्या कहना है, ये चीज़ें कैसे रिलेटेड है monsoon से, क्या prediction करी गई है। तो हम लोग काफ़ी कुछ अपनी आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आप लोगों को दोस्तों क्या करना है, वीडियो को पूरा देखना है, कहीं पर कोई अगर डाउट होता है आपका तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर, ओके। और एक और बात दोस्तों बता दूं कि अगर आपके पास कोई सजेशन है हमारे लिए या फिर आप चाहते हैं कि कोई वीडियो आपकी डिमांड पे आए तो आप उसके लिए भी हमें बता सकते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे और डिस्कस करते हैं Long Period Average के बारे में। देखिए दोस्तों, बता दूं कि अनअकैडमी पे अभी चल रहा है ऑफर, तो जो बच्चे भी इंटरेस्टेड हैं वो अभी जाके आप कह सकते हैं अवेल कर सकते हैं अपने ऑफर्स को। साथ ही अगर कोई बच्चा यहाँ पे डिस्काउंट चाहता है तो वो हमारा कोड भी यूज़ कर सकता है जो कि है STUDY IAS। और दोस्तों अनअकैडमी लाइट है, तो अगर कोई आपका एक पर्टिकुलर वीक एरिया है और आपको उसकी प्रिपरेशन करनी है तो उसकी प्रिपरेशन भी आप लोग अनअकैडमी के साथ अब कर सकते हैं और हमारे कोड के साथ आप लोग को बेनिफिट्स भी मिलेंगे। ईएमआई वाली फैसिलिटी भी दोस्तों अवेलेबल है, तो जिन बच्चों को इंटरेस्टेड है वो यहाँ पे ईएमआई वाली फैसिलिटी का भी यहाँ पे आप कह सकते हैं फ़ायदा उठा सकते हैं। और गाइडेंस प्रोग्राम है आप सभी बच्चों के लिए, रजिस्टर कीजिए जल्दी जल्दी, इसके फ़ायदे उठाइए, काफ़ी कुछ आप लोग को सीखने को भी मिलेगा। अब देखिए दोस्तों, यहाँ बताया गया है कि हमारी कंट्री पे आने वाला है कुछ आप कह सकते हैं कॉन्जिक्यूटिव फोर्थ ईयर के अंदर एक नॉर्मल monsoon, ये बताया है हमारी IMD डिपार्टमेंट ने। साथ ही दोस्तों पहली बार यहाँ पे Long Range Forecast बताया गया है इस साल के लिए, जो कि करा गया था थर्सडे अप्रैल 14 को। Rainfall जो है दोस्तों वो फोर मंथ मतलब कि जून से लेकर सितंबर तक चलेगा southwest monsoon season में, जो कि एक नॉर्मल रेंज में रहेगा, जैसे कि आपका रहा था 2019, 20, 21 में और अब 22 में भी हमें वही रेंज का देखने को मिलेगा Rainfall. अगर दोस्तों हम लोग बात करें Long Period Average के बारे में तो IMD प्रिडिक्ट करती है normal, below normal, above normal monsoon, okay. और ये जो एक बेंचमार्क रहता है Long Period Average का, IMD के अनुसार एलपीए जो होता है वो एक ऐसा Rainfall होता है जब Rainfall रिकॉर्ड करता है कुछ एक पर्टिकुलर रीजन में एक गिवन इंटरवल, मतलब कि कोई मंथ या फिर सीजन के अंदर एक एवरेज से ज़्यादा का, यहाँ पे आप मान सकते हैं कि जब 30 साल 50 साल के एवरेज से ज़्यादा का अगर हमें देखने को मिलता है तब हम उसे Long Period Average के नाम से जानते हैं। IMD ने यह भी prediction करा है कि नॉर्मल monsoon जो है दोस्तों वो यहाँ पे एलपीए के हिसाब से रहेगा 1971 और 2020 के पीरियड में, जो कि रिसीव करेगा 87 सेंटीमीटर की रेन हमारी पूरी कंट्री के अंदर ऑन एन एवरेज। IMD ने पिछले यहाँ पे पास्ट में भी कैलकुलेट करा था एलपीए जो कि 88 सेंटीमीटर का था 1961 से लेकर 2010 तक पीरियड का, और दोस्तों 89 सेंटीमीटर का था 1951 से 2000 के पीरियड पर। तो इस हिसाब से जो आप कह सकते हैं IMD है ये बीच-बीच में prediction निकालते रहती है कि अगला monsoon जो आएगा उस पर कितनी ज़्यादा Rainfall हमें देखने को मिलेगी।
साथ ही दोस्तों आप लोग को बता दूं कि क्वांटिटेटिव बेंचमार्क जो है उसे रिफर करा जाता है कि एक एवरेज रेनफॉल जो कि रिकॉर्ड करा जाएगा जून से लेकर सितंबर के महीने में पूरी कंट्री के अंदर, उतना अमाउंट रेनफॉल का जो कि फॉल करता है, मतलब कि आप कहते हैं बरसात होगी पूरे साल में, और वो वेरी करता है रीजन टू रीजन या फिर मंथ टू मंथ। इसके बाद दोस्तों बता दूं कि कंट्री वाइड यहाँ पे हमें कुछ फिगर देखने को मिले हैं और IMD ने ये भी मेंटेन करके बताया है कि एलपीए जो है वो हर एक मेट्रोलॉजिकल रीजन के अंदर हमारी कंट्री में एक रेंज में रहेगा जो कि अराउंड 61 सेंटीमीटर तक है और ड्रायर रहेगा नॉर्थ वेस्ट इंडिया में और मैक्सिमम जा सकता है दोस्तों ये 143 सेंटीमीटर तक और ये वेटर रहेगा ईस्ट और नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर। इसके साथ साथ दोस्तों एक और यहाँ पे सवाल है कि IMD ने एक एग्जांपल देते हुए भी बताया था कि जो एलपीए है वो southwest monsoon में जो रेनफॉल होगी केरल में वो 556 mm की होगी, 659 mm या फिर 427 mm के साथ साथ 252 mm तक हो सकती है मंथ वाइज, मतलब कि जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर में। अगर हम लोग इसको और ज़्यादा ब्रेक डाउन करते हैं मंथ वाइज को हमारी पूरी कंट्री में, तो एलपीए जो है वो फिगर आउट करके आता है 16.36 सेंटीमीटर जून के महीने में, 28.92 सेंटीमीटर जुलाई के महीने में, 26.13 सेंटीमीटर अगस्त में और 17.34 सेंटीमीटर सितंबर के अंदर हमें ये देखने को मिलता है। एलपीए क्यों ज़रूरी है? देखिए IMD रिकॉर्ड करता है रेनफॉल डेटा, आप कह सकते हैं मोर देन 2400 लोकेशंस पे या फिर आप कह सकते हैं 3500 रेन गॉज स्टेशन पे। इसकी वजह से दोस्तों जो एनुअल रेनफॉल होता है ये वेरी करता है काफ़ी ज़्यादा, ओके, रीजन टू रीजन या फिर आप कह सकते हैं मंथ टू मंथ भी ये वेरी करता रहता है। और इसके साथ साथ कुछ रीजन्स में तो आप कह सकते हैं सालाना भी यहाँ पे हमें चेंजेस देखने को मिलते हैं। एलपीए वो इसलिए ज़रूरी है कि हम लोग स्मूथ यहाँ पे आउट ट्रेंड को निकाल सकें, किसी एक रीजनेबली एक्यूरेट prediction जिससे हम लोग कर सकते हैं। अगर हमें prediction करनी है, क्योंकि बरसात तो अभी हुई नहीं है, तो क्या होगा, आई, मतलब IMD को यहाँ पे कोई ना कोई एक डेटा चाहिए होगा जिसके तौर पे वो यहाँ पे prediction लगा सके, और इसीलिए उस prediction को करने के लिए आप कह सकते हैं जो IMD है ये एलपीए निकालती है। 50 साल का अगर एलपीए कवर करा जाए तो एक लार्ज वेरिएशन हमें देखने को मिलता है, क्योंकि वहाँ पे आप कह सकते हैं काफ़ी सारे वजह रह सकती है, डायरेक्शन कॉज रह सकता है, फ्री केयर रह सकती है, हाई लो रेनफॉल, हमें यहाँ पे काफ़ी सारे जो इवेंट्स हैं ये देखने को मिलते हैं। ओके, इसके साथ साथ एल नीनो और ला नीनो जो है ये सब इवेंट भी हमें देखने को मिलते हैं। पीरियोडिक आप कह सकते हैं जो सूखा पड़ता है सालाना, या फिर आप कह सकते हैं और कोई वेदर एक्सट्रीम कंडीशन होती है, वो भी क्लाइमेट चेंज की वजह से ही हमें देखने को मिलती है और हम लोग उसका पता भी लगा सकते हैं। ओके, क्योंकि हम लोग डेटा पे काम करेंगे और डेटा पे काम करने से हम लोग ये prediction लगा सकते हैं कि आगे क्या होने वाला है और अगर पहले कुछ ऐसा हुआ था तब क्या हुआ था, उस टाइम पे क्या करा गया था। तो एक एक्यूरेट डेटा के लिए और साथ ही साथ prediction करने के लिए हमें ये ज़रूरी हो जाता है कि हम लोग एलपीए निकालें। अगर हम लोग एक रेंज की बात करें नॉर्मल रेनफॉल की, तो फोरकास्ट के हिसाब से southwest monsoon में जो सीजनल रहेगा आपका जून से सितंबर की रेनफॉल, वो पूरे कंट्री में आप कह सकते हैं 96 से लेके 104% तक एलपीए पे रहेगी।
क्वांटिटेटिवली दोस्तों बता दूं आप लोग को कि जो monsoon season रहेगा जून टू सितंबर, यहाँ पे Rainfall 99% रहेगी, पर इसके एलपीए के मॉडल के हिसाब से 5% ऊपर नीचे हो सकता है। एलपीए का जो सीजन था दोस्तों Rainfall का, वो हमारी पूरी कंट्री में पीरियड का जो निकाला गया वो 1971 से लेके 2020 तक निकाला गया है और उसके हिसाब से 87 सेंटीमीटर की Rainfall बताई गई है, सीजनल Rainfall है ये। ओके, तो इस हिसाब से हमें जो पूरी Rainfall है ये देखने को मिलेगी इस बार monsoon season के अंदर। IMD ने मेंटेन करे हैं 5 Rainfall डिस्ट्रीब्यूशन कैटेगरीज हमारी पूरी इंडिया में। पहला है दोस्तों नॉर्मल या फिर नियर नॉर्मल, जो कि परसेंटेज है डिपार्चर ऑफ एक्चुअल Rainfall, जिसमें पाँच आप कह सकते हैं दस परसेंट तक ऊपर नीचे हो सकता है और ये बताया गया है 96 से लेके 104% का एलपीए। बिलो नॉर्मल की बात करें तो ये डिपार्चर रहेगा एक्चुअल Rainfall का, जो कि 10% कम रहेगा एलपीए से। ओके, और यहाँ बताया गया है 90 से 96%। अबव नॉर्मल की बात करें तो एक्चुअल Rainfall से यहाँ पे 104 से लेके 110 तक रहेगा। डिफिशिएंट बात करें तो डिपार्चर जो है वो 90% से कम अगर होगा तो हम लोग उसे डिफिशिएंट मानेंगे, और एक्सेस अगर होगा जब 110% से ज़्यादा एलपीए हो जाता है तब हम उसे एक्सेस मानते हैं। मतलब कि एक्चुअल Rainfall से अगर 110% ज़्यादा रह जाएगा तो हम उसे आप कह सकते हैं एक्सेस मान लेंगे। तो इस हिसाब से कुछ यहाँ पे जो डेटा है इसे डिस्ट्रीब्यूट करा गया है बाय दी IMD. ओके दोस्तों, तो ये हैं सारी बातें जो कि आपको पता होनी चाहिए थी कि कैसे एलपीए से हम लोग यहाँ पे अंदाजा लगा सकते हैं और IMD किस तरीके से prediction भी करती है। अगर अभी आपके कोई डाउट है तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर। Okay, till then take care, good bye.